Audio Jungle.
नमस्ते, मैं Dr. Anuja Kelkar, मैं साइकेट्रिस्ट हूँ, डी एडिक्शन स्पेशलिस्ट हूँ और Kelkar Tuankar psychiatry nursing home में एज अ साइकेट्रिस्ट प्रैक्टिस कर रही हूँ। आज हम बात करेंगे Catatonic Schizophrenia पे। स्किज़ोफ्रेनिया तो सभी जानते हैं, काफ़ी लोगों को ये शब्द परिचित है। स्किज़ोफ्रेनिया के अलग-अलग टाइप्स हैं, जैसे कि paranoid schizophrenia, hebephrenic schizophrenia, um, catatonic schizophrenia, simple schizophrenia और भी कई है। तो उसमें से हम Catatonic Schizophrenia के बारे में बात करेंगे। क्या हुआ कि, अ, कुछ पंद्रह दिन बीस दिन पहले इक्कीस साल की लड़की को पेरेंट्स मेरे यहाँ लेके आए, मेरे हॉस्पिटल में एडमिशन के लिए। वो लड़की व्हीलचेयर पे थी, एकदम वीक हो चुकी थी। ऐसा उसको देखते से ही लग रहा था कि ये खाना नहीं खा रही है, पी, पानी नहीं पी रही है, पूरा डिहाइड्रेटेड थी। और उसके कपड़े देख के लग रहा था कि उसका कोई सेल्फ केयर नहीं है। पेरेंट्स लेके आए, उन्होंने बताया कि ऑलमोस्ट दस से बारह दिन तक उसने खाना ही नहीं खाया है, बस बिस्तर पे पड़ी है, घंटों पड़ी है। बीच में उठती है, एक आधा राउंड लेती है चौबीस घंटे में, या फिर सिर्फ एक आध दो बार टॉयलेट के लिए वो उठती है, बाकी वो पूरा दिन बिस्तर पे लेटे रहती है। उसको कुछ बोला गया तो वो रिस्पॉन्ड नहीं करती है, कुछ बोलती नहीं है, कुछ नहीं। उनसे आगे बात करने पे पता चला कि ऑलमोस्ट दो ढाई महीने से उसका ये प्रॉब्लम शुरू हुआ। वो स्कूल कॉलेज जा, जाती है, इंजीनियरिंग कॉलेज में पढ़ती थी, उसने वो जाना बंद कर दिया और फिर, अ, लोगों से बात करना बंद कर दिया, फ़ोन्स कॉन्टैक्ट सब डिलीट कर दिए, किसी से वो बात नहीं करती थी, फ़ोन यूज़ नहीं करती थी, अ, पेरेंट्स से ज़्यादा बात नहीं करती थी, नींद उसको नहीं आ रही थी। पेरेंट्स को ऐसा लगा कि अभी इंजीनियरिंग कर रही है, शायद उसको स्ट्रेस हो और स्ट्रेस, पढ़ाई के स्ट्रेस की वजह से वो ऐसा कर रही है, लेकिन उसका ये प्रॉब्लम बढ़ता ही गया। Catatonic Schizophrenia में क्या होता है कि ये मैं आपको धीरे-धीरे बताऊंगी कि ये कैटाटोनिक क्यों है, लेकिन इसमें क्या होता है कि जो लक्षण होते हैं इसमें पर्टिकुलर ऐसा होता है कि वो इंसान घंटों तक एक जगह पे खड़ा रहता है या एक पोजीशन मेंटेन करता है घंटों तक। उसको पैरों में नहीं दर्द होते, उसको फिजिक में कोई दर्द नहीं होता, कुछ नहीं। और इस पर्टिकुलर ये Catatonic Schizophrenia का लक्षण है। इसमें भी ऐसा ही था कि उसके पेरेंट्स ने मुझे यही बताया कि वो घंटों, अ, एक जगह पे खड़े रहती है तो खड़े ही रहती है, बैठी रहती है तो बैठी ही रहती है, और अरे करीब करीब दस बारह दिन से वो बिस्तर पे ही पड़ी है। वो उठती नहीं है, खाती पीती नहीं है, घूमती नहीं है, कपड़े नहीं बदलती, अ, नहाती नहीं है, कुछ नहीं कर रही है। और अब कल से ऐसा हो गया है कि वो उठ भी पा नहीं रही है, टॉयलेट के लिए भी वो उठना मुश्किल हो गया है, और इसलिए वो उसको लेके आए।
मैंने उनसे बात किया, उनको बताया कि हमें इसका इन्वेस्टिगेशंस करना ज़रूरी है, क्योंकि जब वो आई तो मुझे सब कैटेटोनिक जो सिम्टम्स है वो मिल रहे थे, लेकिन फिर भी मैंने उनको बताया कि मुझे तीन चार चीज़ें में आ, देखना है कि क्या निकलता है डायग्नोसिस। तो आ, मैंने उनको बताया कि हम रिपोर्ट्स करते हैं ब्लड के, एक स्कैन करते हैं और फटाफट हमने सब इन्वेस्टिगेशंस किए, रिपोर्ट्स आए और सब रिपोर्ट्स नॉर्मल थे। रिपोर्ट्स के बाद मैंने उनको बताया कि ये Catatonic Schizophrenia है और इसका ईसीटी अगर हम ट्रीटमेंट करें तो इसका बहुत अच्छा इफेक्ट उसको मिलेगा, फटाफट मिलेगा। पहले वो पेरेंट्स रिलक्टेंट थे, नहीं चाहते थे कि डायरेक्ट शॉक ट्रीटमेंट वगैरह करें, लेकिन फिर मैंने उनको समझाया कि इसमें जल्द से जल्द हमको उसको उठाना, एक्टिव कराना बहुत ज़रूरी है, जो कि ईसीटी सबसे अच्छा ट्रीटमेंट है फ़िलहाल के इसमें। फिर उन्होंने मेरे पे, मुझ पे विश्वास रख के आ, हमने वो शॉक ट्रीटमेंट नेक्स्ट डे शुरू किया। पहले ही ट्रीटमेंट के बाद वो लड़की जगह से उठने लगी, जूस एटलीस्ट पीने लगी, मम्मी कहाँ है, पापा कहाँ है, ये पूछने लगी, जो 10 12 15 दिन से उसने बंद कर दिया था कम्युनिकेशन। तो ये फ़र्क देख के उसके पेरेंट्स को तो रोना ही आ गया, उनको लगा ही नहीं कि ऐसा कुछ होगा। उसकी मम्मी आके मेरे पास रोने लग गई कि हमको लगा ही नहीं, हमको लगा हमारी बेटी हाथ से गई। और इसलिए आ, वो बिल्कुल इसमें खुशी के इसमें रोने लग गए। फिर उन्होंने मैंने बताया कि हम ट्रीटमेंट रेगुलर रखते हैं, उन्होंने ट्रीटमेंट रेगुलर रखा, हमने ईसीटी का कोर्स किया और ऑलमोस्ट वो फिट, काफ़ी ऑलमोस्ट 70-80% होके वो मेडिसिन्स पे घर गई। अब वो जा, कॉलेज जाना उसने शुरू कर दिया नेक्स्ट डे, जैसे ही वो घर गई, और उसका सब रूटीन शुरू हो गया। तो ये पूरा था Catatonic Schizophrenia पे। Catatonic Schizophrenia बहुत कम लोगों में दिखता है, लेकिन ये किसी किसी में जानलेवा या जान को धोखा भी हो सकता है, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि घंटों पड़े रहना, घंटों खड़े रहना, घंटों लेटे तो लेटे ही रहना, या फिर बैठे तो बैठे ही रहना, ये जो पर्टिकुलर है उसमें उसकी वजह से उनके जान को भी धोखा हो सकता है। तो इस वीडियो को, वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसके बारे में जानकारी पहुंचे। नमस्ते।